प्रदेश में जो किड़नी के पेशेंट हैं जो हमने अपने संकल पत्तर के अंदर भी ये संकल पिलिया था कि हमारी सरकार आएगी और हम जो पिड़नी के पेशेंट हैं उनका इलाज हरियाना के सभी सरकारी होस्पिटल में फ्री में होगा तो आज उस फाइल के उपर सैन किये हैं क्योंकि डल्सिस एक इस परकार की बिमारी है कि विक्ति को एक डल्सिस कराने में लग भग पच्छी सो रुपे का खर्चा उसका आता है महिन्य में कोई चार भी कराता है, छे भी कराता है, साथ भी कराता है, लगवग 20 से 25 अजार रुपे महिन्य का उसका खर्चा वो आता है, अब ये सारा का सारा खर्चा हर्याना सरकार प्रंत परभाव से वो लागू हो गया है, हर्याना प्रदेश के किसी भी हॉस्पिटल में अब विक्ति को ये खर्च नहीं उठाना पड़ेगा, हर्याना सरकार इस खर्च को वहन करेगी, ये मैंने सबसे पहले निर्ने लिया है, जैसा मैंने कहा है कि हमारा जब मैंने ये फैंसला लिया, डैलसीस का, उसके तुरंत बा हमारी कैबिनेट की बैठक थी, माननिय सुप्रिम कोट के उस फैंसले का, हमारी कैबिनेट ने वो सम्मान किया है, जो एसी में वरगी करण का मामला था, वो तुरंत उस माननिय सुप्रिम कोट के फैंसले को सम्मान देते हुए, हमने ये फैंसला किया है, कि जो वरगी करण क के उपर माननिय सुप्रीम कोट ने कहा था आज से ही लागू करने का फैंसला हमने लिया है हमारी सरकार गरीब कल्यान को समर्पित रहेगी अनदाता के विकास और समरीदी के लिए काम करेगी तथा नारी शक्ति को और मजबूत करने का काम करेगी मैं एक बार फिर से आज आपके माध्यम से ऐसे लोगों को चेतावनी देता हूँ जो अपरादिक गतिविदियों में शामिल रहते हैं वे या तो परदेश छोड़ दें या फिर सुधार कर लें नहीं तो सुधार हम कर देंगे मैं ये सपरस्ट रूप से आज आपके माध्यम से ऐसे लोगों को चेतावनी दे रहा हूँ क्यांकि हमारी सरकार का कमिंटमेंट है हमारी सरकार का संकल्प है कि हर वेक्ति को की रक्षा सुरक्षा वो आगे बड़े ये हमारी भावना है गती से प्रदेश विकास की उचाहियों के उपर जाए उसको लेकर के हम काम कर रहे हैं हमारा हर्याना का किसान बहुती परबुद्जन है और मैं तो हर्याना के किसानों को बधाई भी देता हूँ इसलिए बधाई देता हूँ कि माननिय सुप्रिम कोट ने हमारे किसानों की प्रसंसा की है और मैंने आज भी इस बात को कहा है कि हमारे किसान अगर कोई प्राली जलाता है उसको समझाएं अगर कोई भी इंस्ट्रूमेंट की अवश्यकता है सबसीड़ी के अपर हम उपलब्द करा रहे हैं कोई दिक्कत नहीं है और उसका रोजगार का सादन खड़ा हो रहा है हमारा क किसान बहुत जादा परबुद जन है और वो ऐसे नहीं है हमने क्या क्या काम किये है हमारे पास क्योंकि किसानों को जागरू करने के लिए और मुझे ये खुशी है मैं फिर ये बात रपीट कर रहा हूं कि हमारे हर्याना के किसान बहुत ही जागरू कहें मैं तो बहुत हमा हमारे किसानों को परणाम करता हूँ, मैं इसलिए करता हूँ कि जो भी बात हम बोलते हैं, उसको वो सैस अक्सर लागू करते हैं, कोई भी हमारा किसान पराली नहीं जलाएगा, हम मानिनिय सुप्रिम कोट को इस बात से हमारे चिक्षक्षा बज़ कराएंगे। झाल